तो के स्टुडेंट्स तो हमने देखा है कम्प्लीट दे टेबल बार राइटिंग दे नंबर्स इन एक्स्पाइड फॉर्म एंड वर्ड फॉर्म उके उसके बाद हम देख रहे हैं राइट दे स्टैंडर्ड नुमरल फॉर इच अप दे फॉल्विंग नंबर नेम्स तो स्टैंडर्ला इस श्तुड़न फ्रॉर्म यहां पर आपको इसका स्टैंडर्ड फॉर्म लिखना लिखा गया थे ऐग्या है 1 थावजन करें तो फ्री फाहला ट्रीनेड़ फाहलेंड़ रीम्रेड फॉर्म यहां टिवा फ्रींड फॉर्म इसेऽध का इसவेंअ को इस और एक देखते है, 7,115, okay, 7,115, 7,115, तो इस तरीके से आपको बाकी रिमेनिंग जो questions है, वो questions आपको solve करने है, मतलब यहाँ पर आपको standard form लिखना है, okay, यहाँ पर word form दिया गया है, इसी का standard form आपको यहाँ पर लिखना है, next है, write the number name for the following, okay, number name दिया गया है, sorry, standard form दिया गया है, आपको number name लिखना है, तो यहाँ पर आपको उसका word form दिया गया है, तो यहाँ पर आपको numbers को read करना है, और numbers को read करने के बाद, like that, 7465, तो यहाँ पर आपको उसका number name लिखना है, okay, 7465, चलिए, लिखके देखते है, 7000, okay, 7400, 400, 400, 465, ओके, 65, तो इस तरीके से आपको इसका number name लिखना है, okay, और उसके बाद है, complete the table, okay, complete the table, there is a number, then you can write now, before number and after number, okay, then, first, 1492, so 1491, okay, then next, is 1492 and 1493, okay, अब इसको कैसे लिखो गया आप, 3462, तो आपको one less करना है, तो यहाँ पर आ जाओगे आप, तो 3461, ओके, और एक कम करेंगे तो 3460, मतलब आपको number भी मिल गया, after number भी मिल गया, और before number भी मिल गया, ओके, यहाँ पर आपको अगर solve करना है, 6250, तो one याड करेंगे तो, 6251, 6252, ओके, और यह आपको पता है, जैसे मैंने उपर इसको solve किया था, before number और after number लिखा था, ओके, उसके बाद देखते हैं, write the missing numbers in the following patterns, अभी यहाँ पर कुछ patterns आपको बताए गया है, patterns को ध्यान में रखके, आपको इसको solve करना और missing number लिखना है, अभी यहाँ पर देखे, सबसे पहले 1000 है, 1001 है, and 1002 है, मतलब series जो है, वो continuously एक से आगे बल रही है, one more, यहाँ पर लिखा है उपर one more, मतलब series एक से आगे बल रही है, तो 1000, 1001, 1002, then 1003, 1004, 1005, 1006, and 1007, okay, यहाँ पर अगर देखते हैं, तो 8310, and 8309, इस सिर्ज क्या हो रही है, ब्याकवर्ड में जा रही है, यहाँ पर series forward में जा रही थी, तो यहाँ पर series backward में आ रही है, मतलब पीछे-पीछे जा रहे है, 8,310 and 8,309, 8,308 तो 8,307, 8,306, 8,305, 8,304 and 8,303 ओके इसे तरीके से आपको देखना है जैसे 1112, 1114, 1116 मतलब 2 more, 1112 plus 2, 1114 and 1114 plus 2, 1116 सिरीज 2 से आगे बल रही है तो यह आपको दिहान में रखना है 16, 18, 20, 22, 24, 26 समझ में आया यह है यह दिहान में रखना है उसके बाद 5425, 5430, 5435 सिरीज 5 से आगे बल रही है, 5 more 25 में 5 एड करेंगे तो 30 मिलेगा, 30 में 5 एड करेंगे तो 35 इस तरीके से सिरीज आगे बढ़ती जाएगी, उसके बाद यहाँ पर 10 more है 9,800, 9,810, 9,820, तो यहाँ से 10 आपको प्लस करते जाना है आए हुए नंबर में उसके बाद 1000 less, अभी यहाँ पर 1000 less हो रहे हैं सिदे, 9,011, 8,011, 7,011 9,8,7, तो 6,5,4,3,2 मैंने क्या लिखा है, 9,8,7,6,5,4,3,2 ओके यह नंबर इसके बाद 0 common है, 0 common है, ओके यह 0 common है, इसलिए मैंने यहाँ पर 0 दे दिया अभी 11, 11, 11, तो यहाँ पर क्या आएगा, 11, 11, 11, 11, 11, और 11, ओके तो इस तरीके से यह 3 examples आपको यहाँ पर solve करने हैं, ओके देख सकते हैं, 10 more, 5 more, 2 more, मतलब more है, मतलब 2 add करना पड़ेगा, तो यह नंबर 26, ओके, इस तरीके से आपको इसको solve करना है, ओके, उसके बाद जो place value और face value है, यह हम next period में देखने वाले हैं, आज के लिए आपका यही work है, जो मैंने आपको बताया था, और यह आपने अगर complete नहीं किया होगा, तो इन numbers को आपको complete करना है, ओके, forward number में जाके, continuously numbers आपको लिखते जाना है, ओके students, आशा करता हूँ, आपको समझ में आया होगा, और यह वाला point, हम next period में देखने वाले है, place value and face value, तो यह ध्यान में रखना, और दिया हुआ work आपको complete करना है, ओके students, thank you, and see you tomorrow, okay, thank you once again.